CreditSuisse के हेल्थ पर काफी सवाल उठ रहे हैं। Stock उनका वैसे भी रिकॉर्ड लो पर है, काफी वहां पर हो रहा है, और उसके साथ साथ Deutsche Bank की बात भी चल रही है। बाकी भी कह रहे हैं कि ये Europe के बैंक्स बहुत अनहेल्दी हैं और यूके की पेंशन से तो आपको सिर्फ पता चल रहा है अभी, नहीं तो ये बात काफी समय से है, छुपी हुई थी, अब सामने आई है।
पहली बार है ना दीप, इन खबरों के दम पर ऐसा लग रहा है कि वाकई में दुनिया में रिसेशन वाली चीजें आ रही है America में।
हाँ, अब लग रहा है, हाँ अब लग रहा है।
अब लग रहा है, क्योंकि आज तक है ना रिसेशन के वक्त नौकरियां नहीं होती, बड़ी बड़ी कंपनियां बस्ट होती है, पुराने पुराने पचास सौ, सौ सवा सौ डेढ़ सौ साल वाले बैंकर्स जो हैं वो डूब जाते हैं, है ना।
हम्म हम्म
Top class once upon a time blue chip कंपनियां जो होती थी वो बस्ट हो जाती है।
हम्म हम्म
आ, ये सारी चीजें होती है जो अब तक America में दिखी नहीं।
यस,
ये फर्स्ट टाइम America में ये संकेत आ रहा है। नो डाउट CreditSuisse की प्रॉब्लम कोई आज की नहीं है, चार पांच सालों से क्रेडिट CreditSuisse की सेहत पर हमेशा सवाल उठते आए हैं।
चल रहा है। यस सर। हम्म
तीस पैंतीस डॉलर वाला Stock तीन चार डॉलर पे आके रुक गया है, ठीक है, वहां आ गया।
हम्म
हालांकि बैंक का मैनेजमेंट संभालने की कोशिश कर रहा है कि शेयर के दाम उनकी सही स्थिति को नहीं दिखाते हैं।
हम्म
सही बात है, उनकी सही स्थिति को नहीं, उनका फ्यूचर दिखाते हैं।
हम्म
शेयर के दाम हमेशा फ्यूचर दिखाते हैं, पास्ट और प्रेजेंट नहीं दिखाते।
करेक्ट सर, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली, हाँ,
यही तो प्रॉब्लम है शेयर के दामों में। सो अब क्या सही होगा, शेयर के दाम ठीक हो जाएंगे या CreditSuisse की हालत खराब होगी, ये ये देखने वाली बात है। लेकिन CreditSuisse साथ में Deutsche Bank का भी नाम आ रहा है।
हम्म yes, हम्म
I don't know कितने सही है कितने गलत है, ये हमारी समझ के बाहर की चीजें हैं। लेकिन मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि आ, 2008 में भी ऐसा हुआ था, उससे पहले भी हमेशा ऐसा हुआ।
हम्म
जब कभी भी मार्केट बहुत खराब होते हैं और इस तरह के दो चार बड़े फेलियर होते हैं तो वहां जाकर बॉटम बनता है। अब यहाँ फेलियर हुआ नहीं, फेलियर होने की खबरें आ रही है, है ना।
हम्म करेक्ट सर, हाँ,
हाँ, अगर इनमें से कोई एक दो बैंक फेल हो जाते हैं तो शायद वहां पर आपको कंफर्ट आ जाएगा कि भाई फाइनेंशियल मार्केट बड़ा बुरे हाल में है, कंपनियां और बैंक बंद हो रहे हैं, और वहां से फिर आपको बॉटम बनने के संकेत आते हैं।
हम्म हम्म
तो डेवलपमेंट है, नजर रखनी पड़ेगी, क्योंकि CreditSuisse Deutsche ऐसे हैं जो दुनिया भर में अपनी गहरी पकड़ रखते हैं, वजन रखते हैं, फैले हुए हैं। सो इनका अगर कहीं किसी तरह से मुसीबत में आना दुनिया भर के फाइनेंशियल मार्केट के लिए ठीक नहीं है, वो रिस्क है ये।
यस सर, एब्सोल्युटली।
तो ये बड़ी खबर है जो वापस वीकेंड पर आती हुई नजर
एक वो डर या जो कंटेजन की बात होती है वो फिर फैल सकता है इससे, वो फैलता है ना,
वो फैलता है। मतलब ए, एक के फेल होने का असर दूसरे पर जो फैलता है वो, वो हमेशा ही होता है।
हम्म
वो, वो, वो तो ये ना बिगड़े ना और खराब हो तो ठीक है, लेकिन हुआ तो तकलीफ की बात है।
वही है, हम्म हुआ तो तकलीफ।